एलो बच्चो तो कैसे हो आप सब तो आप सब को एक वाफ रिष्ट से स्वागत है हमारे चैनल एजुटेन्मिंट के इस परिवार में तो आज के इस वीडियो में आप लोगों आप लोगों को दस मोस्ट इंपोर्टेंट वर्ड विनिंग देंगे तो आई ओपके आप लोग सब्सक्राइब कर रहना अब हमारा दूसरा सवाल है डी और डबलू एन वो डाउन तो आपको अगर इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताए तो टाइम स्टाट होता है अब तो इसका जवाब है नीचे जुकना नेक्स्ट कोशन है सी एस्ट सब्सक्राइब कर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताए तो मटाइं ताइम इस्टाट होता है अब n sabla रगाज़ को अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट फटा-फट से जवाब बताएं तो इसका जवाब धन्यवाद देना अब हमारे नेक्स्ट पोस्टन है डवलू ए आर एन वर्ण का क्या मतलब होता है तो अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट फटा-फट से जवाब बताएं तो आपको पास अपस्ट पांस सेकंड का समय जवाब देने के लिए तो टाइम स्टार्ट होता है अब तो इसका जवाब है जेताव नहीं देना अब हमारा अगला सवाल है स्पीक का क्या मतलब होता है तो अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट फटा-फट से जवाब बताएं तो टाइम स्टार्ट होता है अब तो इसका जवाब है बोलना अब हमारे अगला सवाल है ओ बी ए वाई ओवे ओवे मतलब तो आपको पास अब सिर्फ पांच सेकंड का समय जवाब देने लिए अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट फटा-फट से जवाब बताएं तो टाइम स्टार्ट होता ह है अब तो इसका जवाब है आ गया मानन भूरत ही सब्सक्तिमाव बचान अमारा नेक्ष टोर्ट ने भी इट बैट बच आपको इन recycling क्या क्येते हैं तो अगर आप लोग को इसके जवाब पता है तो कमेंट में फटा-फट से जवाब पता है तो टाइमी स्टाट होता है अब तो इसका जवाब है बाजी लगाना अब हमारा नेक्स्ट कोशन है पी आर ओ वी प्रो प्रो को हिंदी में क्या केते हैं तो अगर आप लोग को इसके जवाब पताए तो कमेंट में फटाफट से जवाब बताए तो टाइम इस्टाट होता है अब तो इसका जवाब है साबित करना प्रो मतलब साबित करना तो यह थे आज का हमारे दस मोस्ट इंपोर्टेंट वर्ड मिनिंग तो आई हो कि आप लोगों खुद को रेंग किया और कमेंट में बताए होगा कि आप लोग को कितने कोशन के एंसर पता थे तो ऐसे यूसफुल कॉ मेदा उसके लेते देट से सुख्रिया